देखिए संदीप जी, सबसे पहले तो आपको मैं साधुवाद करूँगा कि आपने एक बहुत सार्थक विमर्श आज किया है। ये राजनीतिक तूतू मैं नहीं होना चाहिए। वास्तविकता में ये जब देश की सुरक्षा का मसला हो, जब अंतर्राष्ट्रीय किसी लोगों की निगाहें, विदेश देशों की निगाहें हमारी तरफ हो, तो कम से कम हम सब एक संवेद स्वर में दिखाई पड़े। दुर्भाग्य यह है जो आपने कहा ना, ये तेरी फौज ये मेरी फौज, ये इस प्रश्न कहां से आया? सौ दिन की अपनी पैदल यात्रा पूरी कर रहे राहुल गांधी जी ने जब यह सवाल उठाया कि हमारी फौज पिट रही है, तो यह सवाल स्वाभाविक रूप से आ गया कि पिट तो चाइना की फौज रही थी, पिटते हुए वीडियो तो हमने चाइना की फौज का देखा, तो क्या राहुल गांधी चाइना की नुमाइंदगी कर रहे हैं क्या? जब वो ये कह रहे हैं कि हमारी फौज पिट रही है तो पिट तो चाइना की फौज रही है। इसलिए ये सवाल गंभीर रूप से उठाए गए कि आज देश के भीतर ही देश का कोई राजनीतिक दल, उसके जिम्मेदार नेता, देश के पार्लियामेंटेरियन ये बात जब कहेंगे तो आपत्ति होगी।
नहीं, ये इसमें देखिए तस्वीर ये भी है Rakesh Tripathi, आपका पॉइंट बिल्कुल अपनी जगह जायज है। हमने उन्हें पीटा पर जख्मी हमारे लोग भी हुए, गलवान में हमने उन्हें खदेड़ दिया पर 20 लोग हमारे भी शहीद हुए, उसकी नौबत क्यों आई? और वो कारगुजारियों को अंजाम देता जा रहा है, थमने का नाम नहीं ले रहा। बड़ा सवाल क्या इसमें यह भी छिपा है? मैं आपकी बात को काट नहीं रहा हूं Rakesh Tripathi, पर बड़ी तस्वीर भी देखनी होगी क्या?
देखिए देखिए संदीप, अटल बिहारी वाजपेयी जी की एक बात याद दिलाऊंगा कि हम अपने दोस्त और दुश्मन तो बदल सकते हैं, लेकिन हम अपने पड़ोसी नहीं बदल सकते हैं। यह सच्चाई है कि पाकिस्तान हमारा पड़ोसी है, यह सच्चाई है कि चाइना हमारा पड़ोसी है, और हमारा भारत का जो मूल प्रवृत्ति रही है वो कभी भी विस्तारवादी नहीं रही है, सीमा विस्तार करने वाली नहीं रही है, आक्रमणकारी नहीं रही है। हम हमेशा बुद्ध की बात को लेकर के चलते हैं, युद्ध लेकर के चलना प्रयास नहीं करते हैं।
पाकिस्तान के तो दांत खट्टे कर देते हैं, चीन के सामने चुप क्यों हो जाते हैं?
नहीं, बिल्कुल दांत खट्टे कर रहे हैं आप। आप अगर जो विजुअल फुटेज उसको साक्ष्य के तौर पर अगर ग्रहण करेंगे तो दांत खट्टे करते हुए दिख रहे हैं। हमने गलवान में भी खट्टे किए हैं और हम तवांग में भी खट्टे कर रहे हैं। भारत की फौज बिल्कुल कोई दब करके पीछे नहीं है। हमारी भूमि पर अगर उन्होंने अतिक्रमण करने की चेष्टा की है तो भारत की फौज ने बहुत डटकर मुकाबला किया है।
फौज की बात ही नहीं है, मैं इसीलिए फौज की बहादुरी पर तो सवाल उठाने का मतलब ही कोई नहीं है, रत्ती भर भी उसके अंदर गुंजाइश में नहीं देखता हूं। फौज को बीच में क्यों लाया जा रहा है इस राजनीतिक जंग में? अब आपके नेता कहते हैं कि जी राजीव गांधी फाउंडेशन में चाहे चीनी दूतावास ने पैसे दिए, उसके कागज भी आ जाते हैं यकायक। ये तो आठ साल से आपकी सरकार है। उधर कांग्रेस कहने लगती है जी प्राइम मिनिस्टर केयर्स फंड की डिटेल दीजिए, चीनी कंपनियों ने पैसे दिए हुए हैं। इस खेल में फायदा किसका हो रहा है? मेरा मूल सवाल यह है Rakesh Tripathi.
नहीं, मुझे लग, देखिए मुझे लगता है कि एक बात ये स्पष्ट तौर पर समझनी चाहिए, भारत सरकार के नाते किसी के साथ संवाद करती है, किसी के साथ ट्रेड करती है तो निश्चित तौर पर वो अथॉरिटी है। लेकिन भारत के भीतर कोई पॉलिटिकल पार्टी अगर किसी के साथ एमओयू सिग्नेचर करने लगती है, अपना एक ट्रस्ट बना करके, फाउंडेशन बना करके किसी देश से पैसे लेने लगती है, तो निश्चित तौर पर गंभीर सवाल तो उठेंगे ना।
वो 2015 का ट्वीट आपको पता है ना शिवराज सिंह चौहान का कि BJP BJP और चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का डीएनए बिल्कुल एक जैसा है, तब यह भी कसीदे पढ़े गए।
गुपचुप तरीके से राहुल गांधी अगर मुलाकात करेंगे चीन के राजदूतों के साथ तो निश्चित तौर पर सवाल तो उठेंगे ना। नहीं नहीं, देश के संदर्भ में चाइनीज चाइनीज जो की कम्युनिस्ट पार्टी है चाइना की, वो अपने देश के प्रति जिस प्रकार का भाव रखती है, भारतीय जनता पार्टी भी भारत के प्रति उसी प्रकार का भाव रखती है।
आ,
वो भी अपने देश के लिए देशभक्त है, हम भी अपने देश के लिए देशभक्त हैं। दुर्भाग्य यह है कि कांग्रेस पार्टी जो कांग्रेस आई है, आज वो कांग्रेस सी हो गई है, वो कांग्रेस चाइना जैसी होती दिख रही है।
तो मतलब चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी देशभक्त है। अब वही वही तो बात हो जाती है और इसी में राजनीतिक फिर तू तू मैं मैं शुरू हो जाती है। मतलब यहां के राजनीतिक दल देशभक्त नहीं है, अकेली देशभक्त पार्टी BJP है, क्या आप ये कह रहे हैं?
नहीं, ये राजनीतिक तूतू में किसने शुरू कर दी? राहुल गांधी
बाकी देशभक्त नहीं है, ये कांग्रेस पार्टी राष्ट्र विरोधी है।
नहीं, हम हम बिल्कुल नहीं कह रहे, हम बिल्कुल नहीं कह रहे, नहीं, हम बिल्कुल नहीं कह रहे हैं। सौ दिन की यात्रा पूरी करने के बाद राहुल गांधी देश के तमाम मुद्दों पर बात करते हैं तो कोई आपत्ति नहीं है। वो जानबूझ करके जब ये सवाल उठाते हुए कहते हैं कि हमारी सेना पिट रही है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं वो पूरे देश के सामने एक डाउट क्रिएट करने का प्रयास करते हैं कि आज भारत की सीमाएं असुरक्षित है। वो ये डाउट करने का प्रयास करते हैं कि भारत की सेना कमजोर है, ये डाउट क्रिएट करने का प्रयास करते हैं कि भारत की पॉलिसीज ठीक नहीं है।
सलामी स्लाइसिंग नहीं हो रही है जो एक्सपर्ट्स बता रहे हैं। लगातार चीन अपनी कारगुजारियों को अंजाम दे रहा है, वो व्यापार उसका बढ़ता जा रहा है, जितना सामान वो हमारे देश में भेज रहा है वो और बढ़ता जा रहा है। ये सारी मनगढ़ंत कहानियां हैं क्या Rakesh Tripathi?
नहीं संदीप, संदीप देखिए, मेक इन इंडिया अगर देश की उन्नीस सौ सैंतालीस जब देश आजाद हुआ उसी के बाद से प्रारंभ हुआ होता, अगर देश ने अपने स्वाभिमान के साथ उसी समय से यात्रा की होती तो शायद आज ये दशा ना होती। 101 प्रकार के आज डिफेंस के ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिसको भारत ने तय किया कि हम भारत के भीतर इसका निर्माण करेंगे, अब हम इसका आयात नहीं करेंगे।
चीन मैन्युफैक्चरिंग हब बन गया दुनिया का, इसीलिए चीन हमसे छह गुना बड़ा हो गया, जिस बात की ओर विवेक काटजू भी कह रहे थे। 2015 में ये मेक इन इंडिया नाम की मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए आप पॉलिसी लाए थे, जिसमें 10 साल के अंदर 25 फीसदी पुट हो जाना था, योगदान हो जाना था मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का। दरअसल पिछले आठ सालों में उसका पुट तीन फीसदी घट गया है। आप सैंतालीस में ले जाते हैं। 2014 से भी कुछ बातें किया कीजिए ना राकेश भाई।
नहीं, हम बिल्कुल नहीं, नहीं बिल्कुल नहीं। देखिए, अगर संदीप जी आप इसको तस्वीर को इस तरह से देखने की कोशिश कर रहे हैं तो ये भी साथ साथ में देखिए कि कैसे खिलौनों की इंडस्ट्री में भारत का योगदान क्या था और आज योगदान क्या हुआ है। मोबाइल इंडस्ट्री में भारत का योगदान पहले क्या था और आज योगदान क्या हुआ है। डिफेंस कॉरिडोर बना करके डिफेंस की इंडस्ट्री में आज भारत का योगदान क्या कितना बढ़ा है।
पर चीन अपनी।